हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। अभी मैं यहाँ पर कर रही हूँ पूजा और आज Makar Sankranti भी है तो बस मैं भगवान को गजक का भोग भी लगाऊंगी।
Friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे ही होंगे। आज है फिफ्टीन जनवरी, Makar Sankranti है आज। वैसे Makar Sankranti जो है फोर्टीन जनवरी को होती है, लेकिन लेकिन इस बार जो है दो दिन मानी जा रही है, फोर्टीन एंड फिफ्टीन। तो हमारे यहाँ आज मान रहे हैं और आज ही सेलिब्रेट कर रहे हैं। सो आप सभी को Makar Sankranti की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आज ही है हमारे निक्कू का बर्थडे, से वो आज सेवन ईयर का हो गया है। और आप सभी ने देखा है ब्लॉग की निक्कू टिक्कू का बर्थडे जो है साथ में सेलिब्रेट किया गया था। तो सेकंड जनवरी को था टिक्कू का बर्थडे, लेकिन साथ में सेलिब्रेशन किया गया था दोनों के बर्थडे का। और आज हमारे निक्कू का बर्थडे है, so wish you many many happy returns of the day my dear Nikku बेटू। आप खुश रहो, हैप्पी रहो, गॉड आपको लाइफ की सारी खुशियाँ दे। और जो भी आप ज़िंदगी में करना चाहते हो ना लाइफ में, वो करो, खूब सारा पढ़ो और बस आगे बढ़ते जाओ हमेशा। आपकी मासी की यही प्रे है। और बहुत सारा प्यार आपकी मासी की तरफ से। निक्कू तो जब हुआ था ना तब वो ग्वालियर में ही हुआ था, उसका बर्थ ग्वालियर में हुआ था और मेरी मैरिज नहीं हुई थी, तो उसको तो मैंने बिल्कुल छोटे से खिलाया है। और यहाँ पर वो है थ्री फोर मंथ रहा था, उसके बाद वो अपने घर पर गया था फर्स्ट टाइम। बहुत लगाव रहा है उससे मेरा। मैरिज नहीं हुई थी तो मैं इंदौर भी चली आती थी दस पंद्रह दिन के लिए, तो वहाँ पर रहती थी। उसको मैंने बहुत खिलाया है। और टिक्कू भी हमारा बहुत प्यारा है, लड्डू, सो उसको भी काफ़ी खिलाती हूँ, लेकिन निक्कू के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है। निक्कू में और टिक्कू में जान बसती है मेरी, क्योंकि इन दोनों से अगर कोई कुछ बोल देता है तो मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आती है। उसके मम्मी पापा भी अगर उसको टच भी कर देना या गुस्सा भी करते हैं तो मैं उल्टा उन पर गुस्सा हो जाती हूँ। और मैंने अपने निक्कू पर कभी भी हाथ नहीं उठाया है, ना ही कभी उसको डांटा है। कोई भी उस पर जो है हाथ उठाता है ना तो मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है। और मैं, क्योंकि वो दोनों मुझे बहुत ज़्यादा प्यारे हैं, तो अपने निक्कू को मुझे वीडियो के थ्रू भी विश करना था। वैसे पर्सनली तो मैं उसको विश कर ही चुकी हूँ। सो बस यही मुझे आप लोगों को बताना था। और इस टाइम मैं हूँ अपनी मम्मी के घर पर, क्योंकि हमारे यहाँ जो लड़की है ना अपने मायके जाती है Makar Sankranti वाले दिन गजक लेकर, तो बस मैं भी यहाँ पर आई हूँ। और खाना वगैरह मैंने कुछ भी नहीं खाया, ब्रेकफास्ट घर से कर कर आई थी। और बस ये ऑफिस गए तो मुझको छोड़ते हुए चले गए। आज इनका हॉलीडे नहीं था, इनको ऑफिस जाना था, तो बस ये गए हैं। जब रिटर्न आएंगे तो मुझे लेते हुए चले जाएंगे। और इसीलिए मैंने कुछ नहीं बनाया घर पर मंगौड़े वगैरह, क्योंकि मम्मी बनाएंगी तो यहीं पर मैं खा लूँगी, बाकी यहीं से पैक करके भी ले जाऊँगी। तो बस यही मुझे आपके साथ शेयर करना था। और कौन-कौन जाता है अपने मायके मेरी तरह गजक लेकर, तो बस मैं आ गई थी और वहाँ पर मुझे वीडियो शूट करने का टाइम नहीं मिला। पूजा वगैरह मैंने घर पर ही कर दी थी क्योंकि आज भगवान जी को भी गजक का भोग लगता है तो बस वो किया और फटाफट यहाँ पर आ गई थी। तो मैंने सोचा चलो यहाँ पर आके आप लोगों से बात करती हूँ। तो चलिए आज का ब्लॉग जो है मेरा यहीं पर शूट होगा, जो भी होगा आपके साथ शेयर करूँगी, जैसा भी रूटीन रहेगा। तो चलिए बस आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा।
यहाँ पर मैं बैठी हुई हूँ अपनी मम्मी के साथ में और हमारा जो बालकनी का एरिया है वो काफ़ी बड़ा है, पोर्च बना हुआ है। तो वहाँ पर मम्मी ने जो है एक बेड डाल के रखा हुआ है। तो सर्दियों में सभी लोग यहीं पर बैठते हैं जब तक धूप रहती है। तो मम्मी बैठी हुई हैं और बस मैं भी यहाँ पर साथ में बैठ गई हूँ और मम्मी कर रही हैं मंगोड़े की तैयारी। तो उसी के लिए उन्होंने प्याज को भी कट कर लिया है और ये है हरा धनिया। तो बस इसको तोड़ लेंगी और उसके बाद इसको अच्छे से वॉश करके कट करेंगी, साथ ही साथ हरी मिर्च को कट करेंगी। तो मैं मम्मी के साथ ही बैठ गई थी और वैसे भी सर्दियों में धूप में बैठना काफ़ी अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैं मोबाइल में आप लोगों के कमेंट देख रही थी और भी कुछ देख रही थी, तो बस वही मम्मी को साथ ही साथ मैं दिखा रही थी और मम्मी से बातें भी कर रही थी। और आज का मौसम जो है काफ़ी बेकार हो गया था। आप देख सकते हैं अभी कुछ टाइम पहले तो धूप थी और अभी जो धूप है ना बिल्कुल जा चुकी है, एकदम से ठंडा मौसम हो गया है। सारी जो चॉपिंग है वो हो चुकी है, जो भी मंगौड़ों के लिए मम्मी को करनी थी। और अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं मटर लेकर बैठ गए हैं और साथ ही में प्रसाद खा रहे हैं, जो कि मम्मी ने चढ़ाया था तो वही वो खा रही हैं और हमको भी दे दिया है। और साथ में ही ये भाई भी बैठा हुआ है। मैं जब भी आती हूँ तो बस वो साथ में बैठ जाता है बातें वगैरह करने के लिए, उसको भी काफ़ी अच्छा लगता है। और धूप जो है फिर से आ गई है। इसी तरह से मौसम हो रहा है, कभी आ रही है कभी जा रही है और बहुत तेज़ धूप नहीं थी। मौसम जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था। तीन बजे के बाद से तो बहुत ज़्यादा ठंडक हो गई थी। तो हम सब यहाँ पर जो है बैठकर मटर छील रहे हैं। हम सब क्या, मैं और मेरी मम्मी, क्योंकि सब्ज़ी बनाएंगी वो आलू मटर। उन्होंने पूछा था कि आलू मटर खाना है या मटर पनीर खाना है, तो मैंने बोल दिया था कि आलू मटर खाना है, क्योंकि पनीर मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है। और अभी जो नए आलू आए हैं तो काफ़ी अच्छे लगते हैं खाने में। तो बस ये सब्ज़ी बनेगी और मैं साथ ही साथ मटर छील भी रही हूँ और खा भी रही हूँ। मुझे ऐसे मटर खाना भी काफ़ी अच्छा लगता है। ज़्यादातर सभी लोग जो है मटर छीलते होंगे और खाते भी होंगे साथ ही साथ में। और तीन बजे के बाद जो है हमारे यहाँ बिल्कुल मौसम चेंज हो गया था, काफ़ी बारिश हुई थी और बहुत ज़्यादा ठंडक हो गई है। और बारिश जो है दो दिन से लगातार हो रही है, अभी तक बंद नहीं हुई है। तो वही मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा रही हूँ, आप लोग देख लीजिए। और बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि अभी तीन बजे हैं, मौसम जो है एकदम से चेंज हो गया है, बादल काले हो गए हैं, तो लग नहीं रहा है कि अभी दिन का टाइम है।
यहाँ पर मम्मी बना रही हैं सब्ज़ी आलू मटर की तो उसी के लिए उन्होंने ऑयल में आठ से दस काली मिर्च ऐड कर दी हैं और दो तेज पत्तों को तोड़कर डाल दिया है। साथ में डाली है तीन से चार कुटी हुई लहसुन। ये अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब इसमें वो डाल रही हैं सूखे मसाले, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और साथ ही में थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया है ताकि जो मसाले हैं वो जले ना और बस अब वो साथ ही में इसमें ऐड कर देंगी मटर के दाने और इनको मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगी। और हल्दी पाउडर पहले ऐड नहीं किया था मसालों के साथ में तो अभी डाल दिया है। अब इसमें वो डाल देंगे टमाटर तो यहाँ पर दो टमाटर लिए हैं जिनको चॉप करके ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स कर देंगी। साथ ही में इसमें डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और बस मसालों को अच्छे से भुनने देंगी। और आलू मटर की सब्ज़ी जो है मम्मी काफ़ी सिंपल तरह से बनाती हैं, लेकिन खाने में काफ़ी अच्छी लगती है। और जिस तरह से मम्मी बनाती हैं, आप लोगों ने देखा होगा, मैं भी उसी तरह से बनाती हूँ। और मसाला जब अच्छे से भुन जाएगा, उसके बाद इसमें ऐड कर देंगी आलू। तो बॉईल किए हुए आलू की सब्ज़ी बना रही हैं, जिनको उन्होंने पहले ही बॉईल कर लिया था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो इसमें ऐड कर दिए हैं आलू, जिनको कट कर लिया है। और बस अच्छे से मिक्स कर लेंगी, मसाले के साथ थोड़ा सा भून लेंगी, ताकि जो मसाला है अच्छे से कोट हो जाए आलूओं में भी। और बस उसके बाद इसमें डाल देंगी पानी। तो पानी जो है आप अपने हिसाब से ऐड करें, आपको ग्रेवी पतली रखनी है या थिक रखनी है, उस हिसाब से इसमें पानी डाल दें। और यहाँ पर ये है दाल जो कि मंगौड़ों के लिए मम्मी ने रखी है तो इसको धुल लिया है। ये हरी छिलके वाली दाल है और मम्मी इस तरह से धुलती हैं कि पूरे छिलके जो है ना निकले, क्योंकि इनका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है, वो थोड़े छिलके जो है रहने देती हैं। और यहाँ पर बस इसको उन्होंने निकाल लिया है मिक्सर जार में और बस इसको जो है थोड़ा दरदरा ग्राइंड कर लेंगी, जैसे मंगौड़ों के लिए ग्राइंड की जाती है दाल। और यहाँ पर सब्ज़ी जो है वो भी बॉयल हो रही है और सब्ज़ी वगैरह बॉयल हो चुकी है, बन चुकी है। अब उसके बाद यहाँ पर मम्मी बना रही हैं पूड़ियाँ तो मैं जो है आ गई थी, मैंने बोला कि लाओ मैं सेक देती हूँ, मम्मी बेलती जा रही हैं और यहाँ पर जो है पूड़ियाँ मैं सेकती जा रही हूँ और फिर हम लोग जो है गर्मा गर्म पूड़ियाँ खाएँगे। बस मैं और मम्मी हैं और बाकी भाई है, पापा तो ऑफिस जा चुके हैं तो वो अपना लंच लेकर गए हैं तो वो तो नहीं खाएँगे, अब वो सीधे इवनिंग में ही खाएँगे और ये भी जब ऑफिस से आएँगे तभी खाएँगे।
देखती हूँ खाएँगे या फिर मैं पैक करके इनके लिए लेकर जाऊँगी, इनका जैसा भी मन होगा। अगर खाना होगा तो खा लेंगे, अदरवाइज़ मैं ले जाऊँगी। और मंगौड़े जो है फिर अभी नहीं बनाए थे मम्मी ने, क्योंकि हम लोगों ने खाना खा लिया था तो मन नहीं था मंगौड़े खाने का। तो दाल जो है मम्मी ने ऐसे ही रख दी थी ग्राइंड करके, बाकी चॉपिंग वगैरह तो सब कर ली थी। हमने बोला था कि इवनिंग में बना लेना तो सभी लोग गर्म गर्म खा लेंगे। तो मम्मी ने बोला था ठीक है, और बस यहाँ पर जो पूड़ियाँ हैं वो बनकर तैयार हो जाएँगी, फिर हम तीनों खाएँगे खाना। पूड़ियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं तो यहाँ पर जो है मम्मी पापड़ फ्राई कर रही हैं, जो कि अच्छे लगते हैं फ्राई पापड़ खाने में। और हमने जो है बस तीनों के लिए ही पूड़ियाँ फ्राई की हैं, क्योंकि गर्म ही अच्छी लगती हैं खाने में। ये आप देख सकते हैं गर्मा गर्म फूली फूली पूड़ियाँ जो हैं बनकर तैयार हो चुकी हैं बस। और हम लोगों ने खाना खा लिया था। उसके बाद अभी इवनिंग का टाइम हो चुका है, शाम हो चुकी है। तो यहाँ पर मैं आई हूँ चाय बनाने के लिए। बस मैंने पानी रख दिया है और वही चीनी, चाय पत्ती, अदरक को मैं ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चाय जो है बॉयल हो चुकी है। इसमें मैंने दूध ऐड कर दिया था और उसके बाद भी इसको अच्छे से बॉयल कर लिया है। तो ये है हमारी गर्मा गर्म चाय। आप लोग भी इवनिंग की चाय बनाकर पी लीजिए हमारे साथ में। और अब मम्मी बना रही हैं मंगौड़े, पापा भी आ चुके हैं ऑफिस से। तो ये है दाल जिसको उन्होंने ग्राइंड करके रखा था, दरदरा ग्राइंड किया था इसे। और ये है सारी चॉपिंग, हरी मिर्च, प्याज और हरा धनिया। प्याज को जो है स्लाइस में कट किया है। और यहाँ पर जो दाल है उसमें मम्मी ने ऐड कर दिया है अदरक, जिसको अच्छे से कूट लिया था। आप चाहें तो कसकर भी ऐड कर सकते हैं। और ये है सारी चॉपिंग, हरी मिर्च, प्याज और हरा धनिया। तो बस इसको ही दाल में उन्होंने डाल दिया है। अब इसमें डाल रही हैं सौंफ एक चम्मच के करीब और बस नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो जब भी मंगौड़े बनाए तो नमक बिल्कुल लास्ट में ऐड करें, वरना ये जो है पानी छोड़ने लगता है जो मिक्सचर है। तो पहले मम्मी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगी और सबसे लास्ट में डालेंगी इसमें नमक, क्योंकि अब तो जो मंगौड़े हैं वो बनाना ही है।
तो बस इसको हाथों से वो अच्छे से मिक्स कर रही हैं और ये उन्होंने मिक्स कर लिया है। इसमें नमक भी ऐड कर दिया है और ऑयल जो है गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था। तो बस इसमें डाल रही हैं मंगौड़े और मम्मी हाथ से ही डालती हैं। आप लोग चाहें तो स्पून का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उनको हाथ से ही आदत है और फटाफट जो मंगौड़े हैं वो डालती जा रही हैं। जितने एक बार ऑयल में आ जाएँगे उतने ही ऐड कर देंगी और बस ये आप देख सकते हैं, बढ़िया गरम गरम मंगौड़े जो हैं तैयार हैं और जो सिक गए हैं उनको निकाल लिया है। बाकी इनको भी जो है अच्छे से सेक लेंगी और ये जो है काफ़ी करारे करारे होते हैं, ऊपर से अंदर से सॉफ्ट होते हैं, बाहर से काफ़ी करारे होते हैं और अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इनको फ्राई करना होता है। और जो गैस का फ्लेम है ना, बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं करना होता है, वरना अंदर से ये कच्चे रह जाएँगे। तो ये आप देख सकते हैं, एक बैच जो है फ्राई होकर तैयार हो चुका है और अब यहाँ पर सेकंड बैच वो कर रही हैं फ्राई। और काफ़ी अच्छे मंगोड़े बने थे, साथ में मम्मी ने बनाई थी हरी चटनी। हरी चटनी के साथ और भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं खाने में, चाय के साथ भी काफ़ी अच्छे लगते हैं खाने में। तो बस ये बन रहे हैं गर्मा गर्म मंगोड़े। और बस आज के इस ब्लॉग को भी मैं यहीं पर एंड करना चाहूँगी। अगर आप लोगों को मेरा आज का ये मकर संक्रांति वाला ब्लॉग पसंद आए सो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो भी मेरे चैनल पर नए हैं। मैं आप सभी से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.